Welcome to Harshita commerce classes. मैं हर्षिता गुप्ता। आज के हमारे लेक्चर का टॉपिक है मार्केटिंग प्रैक्टिस एंड फाइनेंस। इसकी अ, मैंने यूनिट फोर लिए और यूनिट फोर से रिलेटेड मैंने थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो एमसीक्यूज़ लिए हैं। चलिए आइए डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं यूनिट फोर का कंटेंट डिस्कस कर लेती हूँ कि किससे रिलेटेड हमारे एमसीक्यूज़ हैं। ओके, सो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल से रिलेटेड हमारे एमसीक्यूज़ हैं। Concept, role, types of distribution channel, factor affecting the choice of the distribution channels, retail, wholesaler, physical distribution of the goods, transportation, warehouse, inventory and order processing. तो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इससे आपको एमसीक्यू मिलेगा। ये जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के जो हमारे ये है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में जैसे होलसेलर है, आपका Retailer है, सो इनकी जो चेन होती है उससे रिलेटेड एमसीक्यू आ सकता है। Warehousing, Transportation से आएगा, Inventory Control से तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, सो चलिए अपने लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। सो फर्स्ट एमसीक्यू हमसे पूछा गया है कि which, which of the following is not consider type of reseller. Reseller में किसको कंसीडर नहीं करें? मैन्युफैक्चरर, क्योंकि मैन्युफैक्चरर क्या होता है, किसी भी प्रोडक्ट को बनाता है, वो रीसेल नहीं करता है। होलसेलर क्या करता है, रीसेलर करता है, क्योंकि होलसेलर जो है मैन्युफैक्चरर से खरीदता है, मैन्युफैक्चरर से होलसेलर जो है वो Retailer को बेचता है, तो इसलिए ये बाकी सारे ही रीसेलर हैं, बट मैन्युफैक्चरर जो है वो रीसेलर नहीं है। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू की बात कर लेते हैं कि इसमें पूछा गया है कि when a company distributes the product through the channel structure that include one or more seller. जब एक जो कंपनी होती है वो अपने प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करती है चैनल्स के थ्रू में, स्ट्रक्चर में, जब वो एक से दो हमारे जो रीसेलर होते हैं तो उन्हें हम क्या कहेंगे, इनडायरेक्ट मार्केटिंग कहते हैं। सो उसे हम क्या कहते हैं, इनडायरेक्ट मार्केटिंग कहते हैं। ध्यान रखिएगा इनडायरेक्ट मार्केटिंग में क्या होता है, जैसे कि सपोज है फॉर एग्जांपल, जैसे हमने पहले प्रोड्यूसर ने Retailer को दिया, Retailer ने कंज्यूमर को दिया, ये भी प्रोड्यूसर ने होलसेलर को दिया, होलसेलर ने कंज्यूमर को दिया, प्रोड्यूसर ने होलसेलर को दिया, होलसेलर ने Retailer को दिया, Retailer ने कंज्यूमर को दिया। सो ये जो टाइप्स होते हैं हमारे, ये एक इनडायरेक्ट चैनल के होते हैं, इनडायरेक्ट मार्केटिंग जिसको भी हम कहते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। अगर हम बात करें टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन की, तो टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो कन्वेंशनल चैनल होता है, या इसको हम कन्वेंशनल चैनल को हम नॉन इंटीग्रेटेड चैनल भी कहते हैं। सो कन्वेंशनल चैनल में टू टाइप के आते हैं हमारे, डायरेक्ट चैनल होता है और इनडायरेक्ट चैनल होता है। तो ये इनडायरेक्ट चैनल का पार्ट है जिसमें हमारे जो चेन होती है वो होती है। और अगर हम डायरेक्ट चैनल की बात करें, जैसे फ्रूट वेजिटेबल, जिसमें हम डायरेक्टली जो होते हैं वो अपने जो सेलर्स होते हैं उनके कॉन्टैक्ट में आते हैं, वो डायरेक्ट हो जाते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। और दूसरा जो होता है हमारा वो होता है नॉन कन्वेंशनल, जिसको हम इंटीग्रेटेड कहते हैं। इंटीग्रेटेड, ये ध्यान रखिएगा, कन्वेंशनल चैनल जो होते हैं, चलिए मैं थोड़ा सा बता देती हूँ आपको जो डिस्ट्रीब्यूशन के टाइप्स होते हैं। सो टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जो होते हैं वो हमारे दो होते हैं, एक तो कन्वेंशनल, कन्वेंशनल को हम नॉन इंटीग्रेटेड चैनल भी कहते हैं, और एक होता है नॉन इंटीग्रेटेड चैनल जिसको हम इंटीग्रेटेड मतलब नॉन कन्वेंशनल चैनल, उसको हम क्या कहते हैं, इंटीग्रेटेड चैनल कहते हैं। इंटीग्रेटेड चैनल में वर्टिकल चैनल आता है आपका, हॉरिजॉन्टल जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल आता है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा थोड़ा सा, ठीक है। चलिए मैं आगे आपसे एमसीक्यू डिस्कस कर लेती हूँ। एंड नेक्स्ट एमसीक्यू हमने लिया है Distribution of the product to get in uh, get in it the marks refers to, to the which of the following activity. So इसमें से कौन सी एक्टिविटी जो होती है हमारी डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड होती है, तो place and distribution activity is related to the product to get a mark refers to the following activity. ठीक है, चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू ले लेते हैं। Which of the following is not included the product decision. Product decision में किसको इंक्लूड नहीं करते, तो Warehousing, क्योंकि Warehousing में तो प्रोडक्ट जो स्टॉक करते हैं ना, स्टाइलिंग, ब्रांडिंग एंड पैकेजिंग जो होती है वो प्रोडक्ट डिसीजन में जो है होती है इंक्लूड होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू लेते हैं। F M G C, F M G C की फुल फॉर्म क्या होती है? Fast moving consumer goods. Fast moving consumer goods जो है वो हमारी किसकी फॉर्म है? F M G F M C G. ठीक है, ध्यान रखिएगा, फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, इसकी फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने इसको आपको बता दिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू ले लेते हैं कि फ्लिपकार्ट, अमेजॉन जो है ये कौन से एग्जांपल हैं? ये हमारे ऑनलाइन स्टोर्स, ये कैसे ऑनलाइन स्टोर्स है? हमारे ऑनलाइन स्टोर्स है, तो ये ऑनलाइन स्टोर्स के हमारे एग्जाम्पल हैं। चलिए अब ये बात कर लेते हैं, इसमें से आपको एक क्वेश्चन तो ज़रूर मिलेगा स्टूडेंट, ध्यान रखिएगा। मैन्युफैक्चरर और कंज्यूमर, इसके बीच में कोई भी पर्सन नहीं है। अगर मैन्युफैक्चरर डायरेक्ट कंज्यूमर को बेचता है तो उसको कहते हैं जीरो लेवल चैनल। अगर मैन्युफैक्चरर और कंज्यूमर के बीच में यहाँ पे देखिए दो लोग आ जाते हैं, होलसेलर और Retailer, तो हो जाता है टू लेवल चैनल। अगर इन दोनों के बीच में से Retailer आता है तो उसको कहते हैं वन लेवल चैनल। इसी तरीके से जितने लोग बढ़ते जाएंगे वो उतने लेवल का चैनल हो जाएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे मैन्युफैक्चरर के बीच में होलसेलर, एजेंट और Retailer, ये तीन लोग आ गए, तो ये कौन सा चैनल हो गया? थ्री लेवल चैनल हो गया। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट की कि यहाँ पे पूछा गया है कि sales ultimate consumer, ultimate consumer को कौन सेल करता है? हमारे रिटेलर्स करते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं एडास। एडास जो होता है क्या होता है? एडवर्टीजमेंट, इंटरेस्ट, डिज़ायर, एक्शन। जो ये थ्योरी है हमारी वो कैसे रिलेटेड है? पर्सनल सेलिंग से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? हमारी पर्सनल सेलिंग से रिलेटेड है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू ले लेते हैं। सो नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा क्या है कि the selection of the distribution channel will determine. Selection जब हम डिस्ट्रीब्यूशन चैनल का करते हैं तो किस बेस पे करते हैं? टाइप ऑफ प्रोडक्ट, हमारा प्रोडक्ट किस टाइप का है, मार्केट का नेचर कैसा है और कंज्यूमर की जो बाइंग हैबिट्स है वो कैसी है, उस बेस पे जो है वो हम ये चीज़ डिटरमाइन करते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन का जो चैनल होगा वो कैसा होगा। आइए नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में पूछा गया है कि when two or more companies develop a joint marketing strategies, ठीक है, सो ये स्पेलिंग मिस्टेक है, joint marketing strategies new for the new opportunity, this joint efforts in joining a same channel in different producer in terms of इस in terms of सिमो सियोबायोमेट्रिक मार्केटिंग। इसको क्या कहते हैं? सिम्बोय सिम्बोयोमेट्रिक, जो सिम्बोयोमेट्रिक मार्केटिंग कहते हैं इसको, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट ले लेते हैं शॉर्टर चैनल। शॉर्टर चैनल क्या होता है? Shorter channel of distribution zero level. Zero level मतलब जिसमें डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर होता है और कंज्यूमर होता है, इन दोनों के बीच में डिस्ट्रीब्यूशन होता है। सो इसको क्या हम कहते हैं? शॉर्टर चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू ले लेते हैं कि big retailer refers to use distribution channel. Big retailer जो होते हैं वो क्या करते हैं, producer to retailer and retailer to consumer, ये बिग Retailer करते हैं। ये ये उनका एक Distribution Channel होता है कि प्रोड्यूसर से Retailer के पास जाए, Retailer के से कंज्यूमर के पास जाए। ठीक है, नेक्स्ट एमसीक्यू ले लेते हैं कि वीएमएस, वीएमएस की फुल फॉर्म क्या होती है, vertical marketing system. Vertical marketing system मतलब एक होता है हॉरिजॉन्टल मार्केटिंग सिस्टम और वर्टिकल, वर्टिकल मतलब जब इस लाइन में मार्केटिंग होती है एक सीधी लाइन में, ठीक है, सो उसको कहते हैं वर्टिकल मार्केटिंग सिस्टम। मतलब टॉप बॉडी से, ऐसे कर लीजिए, टॉप बॉडी से लोअर बॉडी तक जो होती है वह मार्केटिंग होती है। ठीक है, तो वो हो जाता है vertical marketing system. Next MCQ ले लेते हैं, kind of channel arrangement which involve one and more one which involve one or more uh, more uh, one independent wholesalers, producers or retailer classified into the conventional distribution channel. अभी मैंने आपको बताया था कन्वेंशनल Distribution Channel को हम नॉन इंटीग्रेटेड Distribution Channel भी कहते हैं। So non integrated distribution channel में ही हमने आपको बताया था कि होलसेलर ये सब चीज़ें होती हैं, ये सब मतलब कि जो चैनल्स होते हैं वो हमारे इस में इंक्लूड होते हैं, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू ले लेते हैं। सो नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा है कि लो जो कस्टमर जो इन्वॉल्वमेंट होता है वो किस में होता है, कन्वीनियंस प्रोडक्ट में जो होता है वो लो कस्टमर इन्वॉल्वमेंट होता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, आइए नेक्स्ट एमसीक्यू की बात कर लेते हैं कि physical distribution include, physical distribution में क्या इंक्लूड होता है, determining the warehouse location and establishing the material handling system and maintaining the inventory control system. तो ये जो चीज़ें होती है वो हमारी Physical Distribution में इंक्लूड होती हैं। नेक्स्ट ले लेते हैं जो स्टोरिंग एंड सॉर्टिंग जो होता है ऑफ द फिनिश्ड गुड, उसको क्या कहते हैं, Warehousing. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपसे पूछा जा सकता है। चलिए बात कर लेते हैं कि A B C analysis. A B C analysis जो है स्टूडेंट्स है वो हमारी इन्वेंट्री, इन्वेंट्री मतलब हमारे स्टॉक को मैनेज करने से रिलेटेड एनालिसिस होती है। और ए बी सी एनालिसिस को थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, A B C category. So A category में हम किन आइटम्स को रखते हैं, हम उन आइटम्स को रखते हैं जिनकी वैल्यू जो होती है वो आइटम जिनकी वैल्यू हाई होती है but lesser in the quantity, but market में उनकी जो क्वांटिटी होती है वो कम होती है। जैसे कि वी एम डब्ल्यू, वी एम डब्ल्यू की क्वालिटी कैसी होती है, हाई होती है, प्राइस हाई होता है, बट उनकी जो क्वान्टिटी होती है मार्केट में वो कम होती है। बात करें बी कैटेगरी की, तो यहाँ पे देखिए कॉस्टली आइटम की बात हो रही है, इसलिए ए कैटेगरी। बी कैटेगरी में कौन से मॉडरेट लेवल के होते हैं, मतलब लेस कॉस्टली होते हैं और उनकी जो क्वांटिटी भी होती है वो मॉडरेट लेवल पे होती है। और लेस, जब सी की बात करें तो लेसर वैल्यू होती है और बल्क में होते हैं, जैसे वेजिटेबल्स आप ले लीजिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू ले लेते हैं। यहाँ पे पूछा गया है आपसे कि physical distribution is a basic element, basic element physical distribution क्या क्या है, मार्केटिंग मिक्स। एबीसी एनालिसिस मैंने अभी आपको बताया, ये इन्वेंट्री, इन्वेंट्री किसको कहते हैं, स्टॉक को। तो इन एबीसी एनालिसिस जो है वो हमारा इन्वेंट्री जो एनालिसिस है। एबीसी के अलावा हमारे इन्वेंट्री को कंट्रोल करने के लिए और भी हमारे मेथड्स होते हैं, जैसे कि economic order quantity, economic order quantity, ठीक है, E Q E O Q, E O Q भी एक टेक्निक है जो कि हमारी इन्वेंट्री को कंट्रोल करती है और इसका जो फॉर्मूला होता है मैं आपको बता देती हूँ, इसमें मैंने एक एमसीक्यू नहीं लिया है। ठीक है, to two A B upon S, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला होता है, इसके थ्रू हम इन्वेंट्री को कंट्रोल करते हैं। तो economic order quantity, economic order quantity क्या होती है, जिसमें हम अपनी इकोनॉमी के अकॉर्डिंग जो होती है वो मैक्सिमाइज़ करते हैं, ठीक है, प्राइस को फिक्स करते हैं। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट हमारी है, तो इसलिए मैंने इसको डिस्क्राइब कर दिया। नेक्स्ट एमसीक्यू ले लेते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा है कि marketing activities that concern with handling and movement of the goods from the production to the place to the consumption. So उसको क्या कहते हैं, Physical Distribution कहते हैं। जब मार्केटिंग में क्या होता है, जो प्रोडक्ट होता है वो प्रोडक्शन से हमारे कंज्यूमर कंजम्पशन की तरफ आ जाए, ठीक है। नेक्स्ट ले लेते हैं कि वीएमआई क्या होता है। वीएमआई होता है वेंडर मैनेज्ड इन, जो वेंडर मैनेज इन्वेंटर, ठीक है। तो ये V M V M I की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट ले लेते हैं distribution required planning is a system for, किससे रिलेटेड डिस्ट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड होता है, management, inventory management and distribution planning, ये दोनों चीज़ें हमारी इस सिस्टम में इन्वॉल्व होती है। किसमें, डिस्ट्रीब्यूशन जो रिक्वायरमेंट प्लानिंग होता है, ठीक है। नेक्स्ट ले लेते हैं इंटीग्रेटेड जो लॉजिस्टिक सिस्टम होता है उसमें क्या इंक्लूड होता है, physical distribution supported by the information technology, physical distribution supported by the information technology, ये इसमें इंक्लूड होता है। सो ये मैंने फोर्थ यूनिट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज लिए हैं। एक लास्ट एमसीक्यू और है कि logistic network which move material from suppliers to the manufacturer, ठीक है, इस क्लासीफाइड इन बॉन्ड मार्क इन इन बॉन्ड डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं इसको। लॉजिस्टिक का मतलब क्या होता है कि एक सप्लायर से वो दूसरे मैन्युफैक्चरर से सप्लायर तक पहुंचा रहा है, तो वो कहते हैं कि लॉजिस्टिक हो जाता है, इन बॉन्ड, इसको इन बॉन्ड डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। सो ये फोर्थ यूनिट से मैंने लेके इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ लिए हैं। तो आई होप कि इस यूनिट के साथ में आपकी मार्केटिंग का मैंने पूरा कोर्स ख़त्म कर दिया है एंड आपकी प्रिपरेशन अच्छे से हो गई होगी। स्टूडेंट्स प्लीज़ और भी टॉपिक्स देख लीजिएगा। एंड मैंने बहुत इसके भी मुझे हालांकि इसका भी टॉपिक बड़ा था तो मुझे दो वीडियोस बनाने चाहिए थे, बट मेरे पास इतना टाइम नहीं था और मैं बहुत ज़्यादा थक भी गई हूँ और इसी वजह से मैं इसके दो वीडियो बना नहीं पाई। सो, मैंने जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने इस वीडियो में हालांकि कवर कर लिया है, ठीक है, कि कोई भी पॉइंट छूटा नहीं है। और इसमें मोस्टली मैंने जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं वही लिए, जैसे कि Warehousing वाला आपसे पूछा जा सकता है, एफ एम जी की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इसमें से आपको एक एम सी क्यू मिल सकता है। तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैंने सारे जो पॉइंट्स हैं वो कवर कर लिए हैं। तो आई होप कि आपका पेपर प्रिपेयर हो गया होगा एंड मार्केटिंग के पेपर के लिए ऑल द बेस्ट. आपका ये पेपर भी बहुत अच्छा हो, ये आपका लास्ट पेपर है। एंड अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए। Thank you students.